नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका priya ki kitchen में। मैं आज आपके लिए लाई हूँ एक नई recipe, मूंग दाल का चीला। मूंग दाल चीला बनाने के लिए मैंने लिया यहाँ पर 300 ग्राम दाल मूंग की, जो मैंने तीन से चार घंटे भिगो के रखी थी पानी में, और मैंने अभी अच्छे से धो ली है। और यहाँ पर ले रही हूँ मैं दो हरी मिर्च और थोड़ी सी अदरक, ये सब मैं जार में डाल दूँगी। और अब डाल देंगे हम इसमें दाल। दाल डाल के दोस्तों मैं इसको ढक के अच्छे से पीस लूँगी। इसमें मैं अभी पानी नहीं डाल रही हूँ। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको एक बार और पीस लूँगी। यहाँ पर दोस्तों मैंने दाल पीस ली है, देख सकते हो आप। इसको थोड़ा दरदरा ही रखना है, एकदम पतला नहीं करना है इसको। और इसको हम निकालेंगे एक बर्तन में और इसमें ऐड कर देंगे हम सूखे मसाले, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ी सी मिर्च पाउडर। मिर्च मैंने पहले भी डाल दी है दो, और डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डाल के हम थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छा सा घोल बना लेंगे। घोल ना ज़्यादा गाढ़ा रखना है ना ज़्यादा पतला, देख सकते हो आप। और यहाँ पर ले रही हूँ दोस्तों मैं चीला बनाने के लिए लोहे का तवा। लोहे के तवे में भी अच्छे से चीले बन के तैयार हो जाते हैं। यहाँ पर गैस का फ्लेम लो रखना है और तवे पर मैं लगा दूँगी अच्छे से तेल चम्मच की मदद से। यहाँ पर दोस्तों तवे में मैंने तेल लगा लिया है और अब इसमें डाल दूँगी मैं घोल। घोल को मैं इस तरीके से फैला लूँगी धीरे धीरे हाथों से। इसमें डाल दूँगी दोस्तों मैं थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से, और इसके किनारों में मैं लगा दूँगी तेल ताकि ये आसानी से छूट जाए, तवे में चिपके नहीं। ये पहला वाला है दोस्तों, इसमें थोड़ी दिक्कत आएगी। यहाँ पर दोस्तों एक साइड से चीला सिक के तैयार है हमारा, और अब ये दूसरी तरफ पलट दिया है, इसमें भी थोड़ा ऑयल लगा लिया है। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों एकदम बढ़िया चीला सिक के तैयार है। और अब इसको हम कर लेंगे साफ। साफ करके दोस्तों इसमें थो ऑयल लगा के दूसरा वाला भी हम इसी तरह सेक लेंगे। दोस्तों एक बार recipe ट्राई करके ज़रूर देखना। मूंग दाल चीला खाने में स्वादिष्ट भी होता है और हेल्दी भी होता है। recipe पसंद आए हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
यहाँ पर दोस्तों दूसरा वाला चीला भी बन के तैयार है। देख सकते हो आप, इसमें इतनी दिक्कत नहीं आती है दूसरे बार में चिपकने की। ये आराम से बन जाते हैं फिर। यहाँ पर दोस्तों एक साइड से सिक्के तैयार है। यहाँ पर दोस्तों एकदम परफेक्ट मूंग दाल के चीले बनके तैयार है। इसे चटनी या सॉस किसी के साथ भी खा सकते हो आप। और देख सकते हो एकदम परफेक्ट चीला बनाए हैं।